नमस्कार दोस्तों दोस्तों मैं kuldeep saluja इस वीडियो में आपको VAASTU CHAKRA के बारे में बताऊंगा। मेरे एक व्यूअर ने मुझसे रिक्वेस्ट करी कि सर चक्र के बारे में बताइएगा, और मेरे बहुत से क्लाइंट जब अपना प्लान मुझे व्हाट्सअप करते हैं, जब उन्होंने कहीं किसी और वास्तुविद को दिखाया होता है, तो कई बार वो VAASTU CHAKRA पर मतलब जो है ग्रिड के ऊपर रखा हुआ प्लान आता है। तो दोस्तों VAASTU CHAKRA जो है जो बना रहे हैं एक प्लास्टिक का होता है, उस उसके ऊपर जो प्रिंटेड रहता है चक्र, और उसको किसी प्लाट का जो प्लान होता है उसको रख के उसको चेक करते हैं। मुझे तो तीस साल में आज तक ज़रूरत नहीं पड़ी, और ये चक्र जो बना ये दस बारह बारह पंद्रह साल में बन के आया है मार्केट में, लोग खरीदे हैं, कोई दो हज़ार, कोई पाँच हज़ार, चार हज़ार, जिसका जो है हिसाब से इसको बेच रहे हैं। चक्र जो था वो फेंगशुई से इन्होंने लिया है। फेंगशुई में चक्र का उपयोग होता है, इसे लियोपान कंपास कहते हैं। ये हमेशा फेंगशुई का कंपास है, ये लाल कलर के इस तरह के पैक में मिलता है। साइज कुछ भी हो सकता है, छोटा बड़ा, पर कलर रेडी होगा इसका। और ये इसके अंदर कंपास होता है। कंपास जो होता है ये ये कंपास है इसके अंदर। इस कंपास में यहाँ पर मैग्नेट है, यहाँ पर वाटर लेवल, इसमें फिर डायरेक्शन के हिसाब से जो प्रिंट है कि जो डायरेक्शन आएगा उसके हिसाब से वो दिशा अपना क्या प्रभाव डाल रही है। एक अलग किस्म का फेंगशुई का सिस्टम है ये। तो इसको यूँ रखा जाता है, ये ट्रांसपेरेंट भी होगा तो फिर प्लान के ऊपर रखा जाएगा, और यूँ लोग अपने जो साइट पर जाते हैं फेंगशुई एक्सपर्ट, तो वो इस तरह लेके जाते हैं। और अपने यहाँ जो बन रहा है वो इस तरीके से फिर इसी के नकल पे ये तीन चार लेयर वाला, ये तीन लेयर वाला आप देख रहे हैं ये है। इस तरह यहाँ पर जो है ये प्लान पे रख के बनाया है ये। और इस तरीके से अलग-अलग कंपास लोगों ने ये जो है VAASTU CHAKRA बनाए हुए हैं। और VAASTU CHAKRA के बारे में जो जानकारी मुझे दूसरे वीडियो में देखी मैंने, जो मेरे वास्तुविद मित्र हैं वो बताते हैं कि इससे मर्म स्थान ढूंढा जा सकता है, अति मर्म स्थान ढूंढा जा सकता है, महामर्म स्थान ढूंढा जा सकता है। दोस्तों मैंने तीस साल का, मुझे मर्म स्थान का मालूम है मर्म स्थान क्या होता है। ये मर्म स्थान, अति मर्म, महामर्म में मुझे तो नहीं आता, और ना मैं शायद मैं पढ़ नहीं पाया हूँ, मेरा तो अध्ययन नहीं होगा, वो बहुत एडवांस बोलते हैं ना, मतलब मैं बस ठीक है। और इससे वैदिक, इससे जो है वैदिक समय का जो है वो वास्तु पता लग जाता है, इससे डायरेक्शन पता लग जाता है, ठीक है ना। इसमें एंट्रेंस पॉइंट कवर हो जाते हैं, और इससे वास्तु दोष भी ढूंढे जा सकते हैं। इससे ऑर्गेनिक और सोलर एनर्जी का भी पता लगाया जा सकता है। तो कहने का मतलब ये दोस्तों कि इतनी बातें जिसकी शायद मुझे तो आज तक ज़रूरत नहीं पड़ी है, जो वास्तु के प्राचीन ग्रंथ हैं उसमें जो जानकारी है, ये मेरी किताब के तीन, एक दो तीन आपको ये चार्ट बता रहा हूँ, उसमें जो है दिशा तो चार होती है। मकान जो होता है चौकोर होगा, मतलब रेक्टेंगुलर होगा, आयताकार होगा, तो उसमें क्या होता है कि दिशा ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ, इसको नौ भागों में बांटा है, नौ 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 नौ, ये टोटल बना के फिर ये कॉमन होती है तो बत्तीस हो जाती है ये, ठीक है। अब आप देखिए कि कुल ये है मतलब चार दिशाएं, ठीक। अब आता है सवाल कि इसी में अब इन दिशाओं का महत्व क्या है। ये उत्तर दिशा, पूरब दिशा, दक्षिण दिशा, पश्चिम दिशा, इस दिशाओं के देवता एवं ग्रह। उत्तर ईशान, पूर्व ईशान, इसके देवता हैं ब्रह्मा, ग्रह हैं गुरु और केतु। पूर्व, इसके देवता इंद्र, ग्रह है सूर्य। पूर्व अग्नि, दक्षिण अग्नि, इसके देवता हैं अग्निदेव, ग्रह है शुक्र। दक्षिण दिशा, इसके देवता यम और ग्रह मंगल। यह है दक्षिण नैऋत्य, पश्चिम नैऋत्य, नैऋत्य देवता ग्रह राहु, ये वरुण देव हैं यहाँ के स्वामी, और ये शनि इसके ग्रह हैं पश्चिम दिशा। वायव्य कौन? वायुदेव, ग्रह चंद्र है इसके, वायव्य उत्तर वायव्य, उत्तर में कुबेर और इसके हैं ग्रह बुध और ब्रह्म स्थान हो गया। इस तरीके से ये चार दिशाएं और चार कोण में बांटा जाता है किसी भी घर को। फिर नौ ग्रह, आठ दिशा और उनके आधिपत्य वाले क्षेत्र। अब इन देवता और जो इसके जानकारी दी, इन ये किसको कवर करते हैं, गवर्न करते हैं? तो देखिए, गुरु केतु करता है पूजा को, सूर्य जो है इधर ये हाल विजिटिंग जो मतलब होता है, ड्राइंग रूम होता है उसको करता है, ये किचन को करता है शुक्र, मंगल करता है शयन कक्ष को, राहु करता है पुराना सामान स्टोर को, शनि करता है डाइनिंग हॉल को, मतलब जहाँ खाना खाते हैं, और चंद्र करता है खाद्यान्न को, और बुध करता है खजाने को, तिजोरी को। इस तरीके से जानकारी दी गई है दोस्तों। अब बाय दी वे किसी का प्लाट लंबा है और उस पर मैंने ग्रिड रख दी और थोड़ा नॉर्थ इधर आ रहा है, मध्य में ना होके, ना इधर है ना सेंटर में ना होके, तो इधर खिसका हुआ है। इस स्थिति में मैंने ये चक्र रखा, चक्र रखने पर ईस्ट साउथ नॉर्थ वेस्ट, अब एक ही तरफ ईस्ट वेस्ट साउथ भी आ गया, दूसरी तरफ नॉर्थ ने ईस्ट और साउथ आ गया, इधर नॉर्थ वेस्ट आ गया। अब दिशाएं तो चार होती हैं, एक इधर होना चाहिए, एक इधर, एक इधर, एक इधर। अब सब कन्फ्यूजन वाली बात होगी। इससे जो करते हैं वो गलत वास्तु होता है, सब वास्तु सही हो ही नहीं सकता। अब ये भी ऐसे ग्रिड करके रखा हुआ है। अब इसमें क्या करा उन्होंने, ये अंक लिखे हैं एक से लेकर बत्तीस तक, पता नहीं क्या क्या शेप बना के ऐसा कर इधर कर, ये सब फालतू का भ्रम फैलाने वाला, लोगों को प्रभावित करने वाला, पता नहीं ये क्या काम हो रहा है। दोस्तों इसकी कोई ज़रूरत नहीं है। सिंपल तरीका ये होता है कि इस तरीके से आपको देखने का है। इस वास्तु चक्र से कोई फ़ायदा नहीं है, सिर्फ एक भ्रमित करने के लिए और एक नकल कर ली उन्होंने, बड़ा अच्छा लग रहा है, लोग प्रभावित होते हैं, उसके लिए बनाया गया है। मुझे उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। नमस्कार।